हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और ये देखिए, आज मैं फिर से आपको एक नई जानकारी लेके आई हूँ UPHESC की, और जो कि कल वीडियो मैंने अपलोड की थी कि 30 मई को जो है सुनवाई होनी है और कल थी 30 मई, तो कल जो सुनवाई हुई उसके बारे में आपको पूरी जानकारी दूंगी। और उसके बाद अभी आज भी सुनवाई लगी हुई है, ये भी बता दूं, आज है 31 मई, तो आज भी सुनवाई होनी है। किस कंसर्न में होनी है, इसमें कौन सा ऐसा मैटर रह गया है जिसके बारे में सुनवाई होगी, इन सब के बारे में मैं आपको जानकारी दूंगी। वीडियो में बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। बिल्कुल अपडेट करती रहती हूँ। ये जो ASSISTANTPROFESSOR की वैकेंसी निकली हुई है, जिनका अभी एग्ज़ाम नहीं हो रहा है, एडवर्टाइज नंबर 51 की मैं बात कर रही हूँ दोस्तों, ठीक है, ये आप लोगों को पता होगा। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे बात करते हैं इसके विषय में। शिक्षा सेवा चयन आयोग के लिए जल्द आ सकता है अध्यादेश, ठीक है। तो ये कौन सा वाला शिक्षा सेवा चयन आयोग है, इसके बारे में बात करते हैं दोस्तों। highcourt में अपर मुख्य सचिव ने दी जानकारी, यानी कि highcourt पहुंचे अपर मुख्य सचिव, जिनके लिए कहा गया था कि क्या नाम है, आपको यहाँ पे आना होगा अपने जो दूसरे आपके कर्मचारी हैं उनके साथ साथ, ठीक है। तो वो पहुँचे थे और आज फिर से यानी कि 31 मई को सुनवाई होगी। उसके बारे में भी मैं शाम तक आपको अपडेट कर दूंगी, नहीं तो कल तक कर दूंगी। बस वीडियो में बने रहिएगा। ये देखिए, यहाँ पर पूरा लिखा हुआ है ये कि उच्च शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव महेंद्र प्रताप, महेंद्र प्रसाद अग्रवाल जो कि अपॉइंट हुए थे, आपको पता है कि 23 मई को सुनवाई होनी थी, है ना, हुई भी थी, तो 22 मई को अपॉइंट हुए थे ये, आपको पता है, उन्होंने कार्यभार ग्रहण किया था ये, तो इसलिए 22 मई को, तो उन्होंने ये कहा था कि 23 मई को अभी तक उन्होंने इसलिए टाल दी गई थी जो सुनवाई है हमारी, 30 मई को फिर हुई, ठीक है, उसको टाल दिया गया था कि इनकी नया नया इन्होंने ज्वाइन किया तो उन्हें थोड़ा टाइम दिया जाए, तो 30 मई को इन्हें बुलाया गया था। 30 मई को ये पहुँचे थे। फिर इन्होंने लिखा है कि highcourt में हलफनामा इन्होंने दाखिल किया, उसके लिए highcourt ने इन्हें फ्री रखा था, चाहे तो दाखिल करें, ना चाहे तो ना भी करें। तो यूपी सरकार के सभी चयन आयोग का एकीकरण, वही बात कर रहे हैं ये कि प्राइमरी से लेके हायर तक का जो एक आयोग बनना है उसके बारे में बात कर रहे हैं, उसका एकीकरण कर नए शिक्षा सेवा चयन आयोग को बनाने के प्रति यूपी सरकार जो है बहुत संवेदनशील है, वो ये कहना चाह रहे हैं। और जल्द ही इसका अध्यादेश भी ला सकती है सरकार। इसके लिए 12 सदस्यीय समिति का गठन भी हो गया है। वो ये कह रहे थे, इन्होंने जब हल, हलक, हलफनामा दाखिल किया तब मंगलवार की शाम को, यानी कि कल जो मंगलवार बीत गया, मुख्यमंत्री ने इसी मुद्दे पर बैठक भी बुलाई है। तो कल बैठक बुलाई थी, आज इसका पता चलेगा कि क्या उस बैठक में हुआ। हलफनामे के बाद कोर्ट ने जो 917 नहीं 1017 इसको दिमाग में रखिएगा, सहायक प्रोफेसर भर्ती मामले में मंगलवार को निर्णय टाल दिया कि अब बुधवार को ही देखते हैं क्या होना है, क्योंकि मुख्यमंत्री जी की बैठक हो जाने दीजिए, उसमें उन्होंने क्या कहा है उसके अनुसार ही देखते हैं कि क्या करना है।
ठीक है, बुधवार को सुनवाई होगी, आपको यहाँ पे समझ में आ गया। न्यायमूर्ति अजीत कुमार ने महेंद्र सिंह और तीन अन्य लोगों की जो याचिका थी इस पर यह आदेश दिया है। याचियों की ओर से अधिवक्ता आपको पता ही है कौन है, ने कोर्ट में पेश कर अपर मुख्य सचिव के हलफनामे पर आपत्ति इन्होंने जताई। कोर्ट को बताया कि उत्तर प्रदेश क्या कह रहे हैं, उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग 2019 ये जो है अधिनियम इसका बनकर तैयार है, लेकिन सरकार अधिसूचना अभी तक जारी नहीं कर रही है, इतना पहले का बना है। ये यूपी सरकार की मामले को लंबित करने की रणनीति है कि वो चाह रही है कि ये मामला लंबित रहे, भर्तियाँ ना हो, इसीलिए नया अधिनियम लाने की बात कह रही है कि वो कोर्ट मामले में आदेश पारित करे, कोर्ट जो है इस मामले में जल्दी से आदेश पारित कर दे। कोर्ट ने मुख्यमंत्री की बैठक बुलाने की जानकारी मिलने के बाद सुनवाई एक दिन के लिए टाल दी। ठीक है, तो यानी कि आज बुधवार को फिर से सुनवाई होगी। इसके लिए कोर्ट ने यूपी सरकार को जवाब दाखिल करने का अंतिम मौका देते हुए उच्च शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव को तलब किया तलब किया था। ठीक है, ये तो पहले ही मैं बता चुकी हूँ पिछली वीडियो में। याचि याचिका में भर्ती प्रक्रिया पूरी करने की मांग भी की गई थी। ठीक है, तो वो तलब भी हुए और उन्होंने हलफनामा भी जा अपना दाखिल किया, सिर्फ इसलिए कि बस एक आयोग बनना है। इसका मतलब क्या हो गया, जब तक ये आयोग नहीं बनेगा, मुझे ऐसा लगता है कि तब तक इसकी परीक्षा जो एडवर्टाइज नंबर इक्यावन है, इसकी परीक्षा कराने के मूड में नहीं है सरकार। तो जब ये जारी हो जाएगा इसका अध्यादेश, और अध्यादेश वो कह रहे हैं जारी हो चुका है, दो हज़ार उन्नीस का बता रहे हैं, वो अधिनियम अधिनियम बन के तैयार है, तो इसलिए तभी ऐसी उम्मीद लग रही है। लेकिन जो मुख्यमंत्री जी की जो बैठक हुई होगी उसका जो निर्णय आया होगा, उसकी क्या विचार रखे गए हैं उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। पूरी आपको जानकारी इसमें मैंने आपको बता दी कि क्या क्या हुआ कल। और ये एक अलग मामला है, ये वाला ये नहीं है इस न्यूज़ से रिलेटेड, और ये वाला इससे रिलेटेड है। ठीक है, तो वीडियो में बिल्कुल अपडेट करती रहूँगी इस वैकेंसी से संबंधित। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और वीडियो अगर अच्छी लग रही है और अपने दोस्तों में इसकी न्यूज़ आपको देनी है बिल्कुल अपडेट, तो ये वीडियो शेयर भी कर दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों।